और राजस्थान की खबरों के लिए चलते हैं सीधे जयपुर, जहां मौजूद हैं हमारे रेजिडेंट एडिटर संजय बोहरा।
नमस्कार पंकज जी। सरकार ने राजनीतिक संकट का हल तो निकाल लिया, लेकिन कोरोना का हल उसको नहीं मिल रहा है। ये समस्या बढ़ती जा रही है। लेकिन इस बीच सरकार ताबड़तोड़ शिलान्यास और लोकार्पण पर उतर आई है। काफी सारे शिलान्यास और लोकार्पण पिछले तीन चार दिन में हमने देखे हैं और आज भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत करीबन चौदह आवासीय योजनाओं का शुभारंभ करेंगे। इसमें सिटी पार्क और कोचिंग हब भी शामिल है। मुख्यमंत्री चार जन आवास योजनाओं का शुभारंभ भी करेंगे। हाउसिंग बोर्ड के जो कमिश्नर है पवन अरोड़ा, उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सिटी पार्क मानसरोवर में रोपित करने के लिए कल्प वृक्ष का जोड़ा सौंपकर पौधारोपण कार्यक्रम का भी शुभारंभ करेंगे। कमिश्नर अरोड़ा ने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री वी सी से हाउसिंग बोर्ड की चौदह आवासीय योजनाएं, चार मुख्यमंत्री जन आवास परियोजनाओं का शुभारंभ करने के साथ साथ चार परियोजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। इसमें वाटिका आवासीय योजना है, महिला है और ये कर्मचारियों के लिए भी इसमें आवासीय योजनाएं शामिल हैं। इसके अलावा प्रताप नगर में कोचिंग हब बनेगा। मानसरोवर में बहुत बड़ा पार्क बन रहा है। जयपुर में एक सेंट्रल पार्क है, उसी की तर्ज पर मानसरोवर में एक सिटी पार्क भी बन रहा है। तो सरकार हरकत में है। जो जन कल्याण की योजनाएं हैं उनका लोकार्पण और शिलान्यास हो रहा है लगातार, ये बताने के लिए कि सरकार केवल राजनीतिक संकट में नहीं फंसी हुई है, बल्कि वो प्रशासन पर भी और गवर्नेंस पर भी उतना ही ध्यान दे रही है। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। राजस्थान में विधानसभा का सत्र चल रहा है। कल उसका दूसरा दिन था और उस दिन कोरोना पे चर्चा के दौरान पक्ष और विपक्ष में काफी टकराव हुआ। कांग्रेस का कहना था कि कोरोना से निपटने में केंद्र नाकाम रहा है, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि राज्य के अस्पतालों के हालात खराब हैं। कांग्रेसी विधायकों ने कोरोना महामारी को फैलने से रोकने के लिए केंद्र की लेट लतीफ नीति को बताया। उन्होंने कहा कि बिना प्लानिंग के लॉकडाउन करने से बिगड़े आर्थिक हालात, जबकि विपक्ष ने कहा कि सरकार जो है वो कोरोना की टेस्टिंग नहीं कर रही है और मरीज बढ़े हैं, लेकिन सैनिटाइजेशन रोक दिया गया है। इस पूरे मसले पर हम बात करते हैं हमारे संवाददाता रामस्वरूप से। रामस्वरूप, ये बताइए कि कोरोना को लेकर जो विशेष चर्चा थी, इस दौरान काफी गर्मा गर्मी भी हुई, तो क्या क्या आरोप प्रत्यारोप लगे दोनों तरफ से?
देखिए, कांग्रेस के जो विधायक हैं और मंत्री हैं उनका साफ तौर पे कहना था कि जब कोरोना शुरुआत के फरवरी के एंड वीक में और मार्च के जो पहले हफ्ते में जब उसका आगाज हुआ था, शुरुआती दौर था, तब उस पर केंद्र सरकार ने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। राहुल गांधी के द्वारा पार्लियामेंट में इस बारे में सचेत करने के बावजूद भी कोई जो है एक्शन केंद्र सरकार के द्वारा द्वारा नहीं लिया गया। और खासतौर पे जो ट्रंप की जो आगवानी थी उसकी आगवानी में लगे रहे, जो इंटरनेशनल फ्लाइट थी उनको बंद नहीं किया। और उसके बाद में भी जब कोरोना का प्रकोप प्रदेश में और देश में फैलने लगे, उसके बावजूद भी जो है इंटरनेशनल फ्लाइट को जो है लगातार उनको आवागमन उसका किया गया और जो प्रदेश के जो आवागमन के साधन थे उनको रोक दिया गया। तो इससे साफ तौर पर कहा कि केंद्र ने उनकी दूरदर्शिता बिल्कुल फेल साबित हुई है। उन्होंने कोरोना पर नियंत्रण के लिए जो है ठोस कदम जो उठाए जाने थे वो नहीं उठाए।
जी
जो लॉकडाउन का बाद में अचानक फैसला लिया गया और मात्र चार घंटे का टाइम देकर के वो प्रदेश और देश के लोगों को लोगों के लिए बहुत तकलीफ भरा रहा।
जी जी
हालांकि विपक्ष के जो है यहाँ भाजपा के जो नेता है या विधायक हैं, सदस्य हैं, उनका साफ तौर पर कहना है कि प्रदेश सरकार जो है उन्होंने साफ तौर पर ढंग से काम नहीं किया, इसी वजह से कोरोना लगातार फैल रहा है। ये बात सही है कि कोरोना न केवल राजस्थान में बल्कि पूरे प्रदेश में लगातार फैल रहा है और देश में भी लगातार फैल रहा है।
जी
तो इसी वजह यह है कि हमने देखते हैं कि प्रतिदिन जो है अब राजस्थान में भी करीब तेरह सौ से ज्यादा की संख्या में मरीज सामने आने लगे हैं।
रामस्वरूप
कल जब विधानसभा में इस पर चर्चा हो रही थी तब विपक्ष ने बहुत आरोप लगाए थे कि जो राहत सामग्री बांटी गई थी उस पर उस पर जो है कांग्रेसीकरण हुआ है।
जी जी
इसको लेकर के बहुत तीखी नोकझोंक विधानसभा के अंदर हुई थी। साफ तौर पे जब कालीचरण सराफ ने आरोप लगाया था कि इस राशन सामग्री वितरण के दौरान कांग्रेसीकरण हुआ है, तब शांति धारीवाल उठ के खड़े हुए बीच में बोले और कहा कि आपने लिस्टें दी है कि खाना यहाँ यहाँ भिजवाया जाए।
ठीक है ठीक है। रामस्वरूप रामस्वरूप ये बताइए कि रामस्वरूप
तो इसको लेकर के दो तीन बार सदन को स्थगित करना पड़ा और उसके बाद में
रामस्वरूप अब हमको ये बताइए कि ये विधानसभा सत्र बहुत छोटा सा इन्होंने लिया है और सरकार एक ही दिन में बहुत सारे अध्यादेश और विधेयक पारित करना चाह रही है। आखिर कितना वाजिब है ये कि आप एक दिन में करीबन चार पांच अध्यादेश और पांच सात बिल पास कर दें? आखिर क्यों बिना चर्चा के ये बिल वगैरह पास किए जा रहे हैं?
देखिए चर्चा उन पे होनी थी, लेकिन कल उसका अंतिम दिन भी ऐसा लग रहा था कि कल कल ही विधानसभा सत्र चलेगा, लेकिन उसके बाद में जो कोरोना पर चर्चा का जो समय है, पहले पांच बजे तक का टाइम दिया गया, फिर साढ़े छह बजे का किया, फिर सवा छह बजे आखिर में जो है अचानक ही सी पी जोशी ने सदन को स्थगित करके जो सात विधेयक रखे जाने थे जिन पर चर्चा होनी थी उस बाद में पारित होने थे, तो उनको अब सोमवार के लिए रखा गया है। अब सोमवार सुबह ग्यारह बजे से दोबारा सत्र शुरू होगा, जो सात विधेयक है उन पर चर्चा होगी और उसके बाद उनको पारित किया जाएगा।
रामस्वरूप, आप बने रहिए हमारे साथ, हम आगे भी आपसे चर्चा करेंगे। आ, लेकिन आप देखिए इतने सारे विधेयक और अध्यादेश एक दिन में हो रहे हैं और इसके लिए पिछले दो दिन से यानी कि जो शुक्रवार को हुआ और सोमवार को भी प्रश्नकाल नहीं होगा, यानी जनता से जुड़े मुद्दे नहीं उठाए जाएंगे। इस बीच कृषि अध्यादेश के विरोध में प्रदेश की मंडियां शुक्रवार को बंद रहीं और करीबन छह सौ करोड़ का कारोबार प्रभावित हुआ। व्यापारियों ने कहा है कि नए कानून से जो, जो केंद्र सरकार का कृषि उत्पाद व्यापार और वाणिज्य संवर्धन सुविधा अध्यादेश है, उससे मंडियों का अस्तित्व खतरे में पड़ गया है। वो वन नेशन वन मार्केट की नीति के खिलाफ है। और अध्यक्ष राजस्थान खाद्य पदार्थ व्यापार महासंघ के बाबूलाल गुप्ता का कहना है कि केंद्र सरकार मंडियों में मंडी शुल्क समेत सभी तरह के टैक्स समाप्त करे और राज्य सरकार केवल मेंटेनेंस टैक्स ले। उनका कहना है कि करीबन साढ़े तीन लाख से अधिक मुनीम, गुमाश्ता और लेबर के सामने बेरोजगारी का संकट खड़ा हो गया है। तो ये वन नेशन वन मार्केट की जो नीति है वो रास नहीं आ रही है। और बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। कोरोना का कहर राज्य में जारी है। पिछले छह दिन से तेरह सौ से ज्यादा केसेस सामने आ रहे हैं। सोलह अगस्त को तेरह सौ सत्रह, उसके बाद अगस्त सत्रह को तेरह सौ चौंतीस, उसके बाद तेरह सौ सैंतालीस, फिर तेरह सौ बारह, तेरह सौ तीस और तेरह सौ पैंतीस ये केसेस सामने आए हैं। राज्य में अब तक बीस लाख से ज्यादा टेस्ट हुए हैं और करीबन अड़सठ हजार केसेस हो चुके हैं। जयपुर में कल एक सौ इक्यावन नए केसेस आए हैं। कुल मौतें नौ सौ तैंतीस हुई, जिसमें जयपुर में कल तीन मौतें हुई और टोटल मौत, जो मौतों की संख्या है वो दो सौ अड़तालीस हो गई है। हम अपने संवाददाता रामस्वरूप से एक बार फिर बात करते हैं। रामस्वरूप, ये बताइए कि क्या सरकार सिवाय ये कहने के कि ज्यादा टेस्टिंग की वजह से ये केसेस बढ़ रहे हैं, क्या उसके पास और कोई उपाय है? वो किन आ, बातों पर निर्भर कर रही है कि अब इनको कंट्रोल किया जाए, लेकिन हो नहीं रहा है?
बिल्कुल ये बात सही है कि सरकार जितने भी प्रयास कर रही है वो सौ फीसदी उस, उस पर खरे नहीं उतर रहे हैं। जिस तरह से जिस तरह का हेल्थ प्रोटोकॉल जारी किया हुआ है उसके बावजूद हम देखते हैं कि उसकी पालना जो है बहुत कम होती है। करीब पांच करोड़ से ज्यादा की वसूली जो जिन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के बाद हुई है। हम देखते हैं कि आए दिन कई जगह जो है जो नियम बनाए हुए होते हैं, मास्क लगाना या फिर हेल्थ प्रोटोकॉल के जितने भी नियम बनाए हुए हैं उनकी पालना हम बहुत कम देखते हैं, यानी कि लोग लापरवाही बरतना ज्यादा बरत रहे हैं। तो इस तौर पे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपनी कॉन्फ्रेंस में भी कह चुके हैं कि लोगों को अब खुद को सावधान रहना बहुत जरूरी है। जब तक वो खुद सावधान नहीं रहेंगे, सचेत नहीं रहेंगे, हेल्थ प्रोटोकॉल की पालना नहीं करेंगे, तब तक कोरोना को हराना बेहद मुश्किल है। सिर्फ सरकार इसके लिए कुछ नहीं कर पाएगी। ये इसमें कोरोना को तभी हरा पाएंगे जब इसमें पूरी तरह से जन जन सहभागिता होगी। हालांकि एक बहुत बड़ा व्यापक कार्यक्रम चला रखा है कोरोना के प्रति जागरूक करने के लिए, वो प्रोग्राम भी चल रहा है। इसके बावजूद हम देखते हैं कि उसके बाद जिस जिस तरह से सैंपलिंग की संख्या लगातार बढ़ रही है, करीब प्रतिदिन पच्चीस हजार से ज्यादा सैंपल प्रदेश में लिए जा रहे हैं। तो ज्यों ज्यों उस सैंपल्स की रिपोर्ट आती है तो हम देखते हैं कि कोरोना की संक्रमित जो मरीज है उनकी संख्या बहुत ज्यादा आती है।
ठीक है
चाहे कोई सा फील्ड हो, चाहे मीडिया का फील्ड हो, चाहे हाई कोर्ट हो, चाहे सचिवालय हो, चाहे मेडिकल डिपार्टमेंट हो या आम आदमी को, हम हर जगह देखते हैं कि कोरोना का जो दस्तक है वो सब जगह हो चुकी है।
जी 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 ठीक है जी रामस्वरूप, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। और बढ़ते हम आखिरी अगली खबर की तरफ। कोटा राजस्थान की औद्योगिक नगरी हुआ करता था, लेकिन करीबन तीन दशक पहले आ, कुछ बड़ी कंपनियों के कारखाने बंद होने के बाद से ये कोचिंग हब में बदला, लेकिन अब वहां पर भी वीरानी छाई हुई है और दो लाख परिवारों पर आर्थिक संकट है। दस बड़े कोचिंग संस्थान, ढाई हजार हॉस्टल और पांच हजार पी जी रूम और करीबन चार हजार मैस पिछले छह महीने से खाली पड़े हैं। बताया जाता है कि साढ़े चार हजार करोड़ का जो कारोबार है वो बुरी तरह प्रभावित हुआ है। कोटा में करीबन डेढ़ लाख छात्र बाहर के आके रहते हैं और उनसे ही यहाँ की यहाँ की अर्थव्यवस्था चलती है। जो होटल एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं अशोक लोढ़ा, उन्होंने बताया कि संस्थान के पास एक एक किलोमीटर की दूरी तक हो रहे नए हॉस्टल के जो निर्माण कार्य थे वो भी रुक गए हैं और अभी निकट भविष्य में कोई ऐसी उम्मीद भी नजर नहीं आ रही है कि ये विद्यार्थी वापस लौट कर आएंगे, तो इससे कोटा की अर्थव्यवस्था बुरी तरह प्रभावित हुई है। तो यह थी राजस्थान से आज की खबरें। बने रहिए देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए Swaraj Express के साथ।
और राजस्थान की खबरों के लिए चलते हैं सीधे जयपुर, जहां मौजूद हैं हमारे रेजिडेंट एडिटर संजय बोहरा।
नमस्कार पंकज जी। सर।